Best laptop under thirty thousand ये हमारे आज की वीडियो का टॉपिक है। अब ये टॉपिक मैंने इसलिए पिक किया क्योंकि पिछला वीडियो मेरा laptop के ऊपर था, जिसमें मैंने बताया था कि अगर आप एक स्टूडेंट हो, टीचर हो या शॉप ओनर हो तो आपको कौन सा laptop लेना सही रहेगा, या फिर अगर आप एक ग्राफिक स्टूडेंट हो या फिर आप वीडियो एडिटिंग के लिए laptop ले रहे हो तो आपको कौन सा कॉन्फ़िगरेशन वाला laptop लेना चाहिए, या फिर अगर आप गेमिंग खेलना चाहते हैं laptop के ऊपर तो आपको क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए laptop लेते समय। ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल में बताई थी उस वीडियो के अंदर। कौन सा रैम होना चाहिए, कौन सा प्रोसेसर होना चाहिए, बेसिकली प्रोसेसर कौन कौन से होते हैं, लेटेस्ट जनरेशन का प्रोसेसर कौन सा होता है, ये सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की थी। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैं रिकमेंड करूंगा सबसे पहले वो वीडियो देखो, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी दोस्तों। जी हाँ, और उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे बहुत सारे स्टूडेंट ने पूछा था कि सर हमारा बजट थर्टी थाउजेंड के आसपास है, तो थर्टी थाउजेंड के अंडर वाला laptop हमें बताओ। कुछ लोगों ने बोला कि फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास वाला laptop बताओ, कुछ लोग बोल रहे फिफ्टी थाउजेंड के रुपीज़ का आसपास laptop बताओ। तो इसके लिए मैं एक सीरीज़ लेके आ रहा हूँ जिसमें अभी इस वीडियो में स्पेशली मैं पाँच best laptop बताने वाला हूँ जो थर्टी थाउजेंड के आसपास रहेंगे। एग्जैक्टली थर्टी थाउजेंड प्राइस नहीं रहेगी, आसपास थर्टी टू रह सकता है, थर्टी वन रह सकता है। ऑफर में ये प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है। जैसे अभी ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो ये क्रिसमस या न्यू ईयर का ऑफर आ रहा है, तो उसमें आप देख लेना कार्ड ऑफर में ये आपको थर्टी थाउजेंड के आसपास मिल जाएगा अगर थर्टी टू प्राइस है तो, याद रखो। तो जब भी देख रहे हो ये वीडियो तभी शायद वो प्राइस अलग रह सकती है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये best laptop रहेंगे आपके बजट के हिसाब से थर्टी टू थर्टी फाइव या लाइक ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास रेंज में ये laptop मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें मैंने कंसीडर कर लिया कि भाई इसमें एट जी बी का रैम होना चाहिए और S S D hard disk तो एटलीस्ट होना चाहिए और प्रोसेसर लेटेस्ट होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें मैंने यहाँ पे कंसीडर करके ही ये laptop मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। और चलिए देखते हैं कौन से पांच best laptop जो आपको अगर थर्टी थाउजेंड आपका बजट है तो लेने चाहिए। मतलब पांच नहीं, एक ही लेंगे आप, ऑफकोर्स एक ही लेंगे, लेकिन इनमें से एक आप चूज़ करेंगे। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। लेट्स बिगिन। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में पांचवें नंबर पे Honor का MagicBook X fifteen laptop। इस laptop में जो प्रोसेसर है वो इंटेल का आई थ्री टेन जनरेशन का प्रोसेसर है। वैसे देखा जाए तो आई थ्री में इलेवंथ और ट्वेल्थ जनरेशन लेटेस्ट है, लेकिन इस प्राइस पॉइंट पे टेंथ जनरेशन का आपको प्रोसेसर मिल रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। साथ में रैम इसमें एट जी बी रैम है, स्टोरेज इसमें S S D storage two fifty six G B का है। ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का laptop आपको मिलने वाला है। ये thin and light weight laptop है, एल्यूमिनियम बॉडी है, एल्यूमिनियम मेटल बॉडी है बेसिकली। और यहाँ पे इस laptop का वेट जो है वन पॉइंट फाइव के जी है, ईजिली आप कैरी कर सकते हैं। साथ ही में इस laptop का एक खास फीचर है, इसमें कैमरा मिलता है, पॉपअप कैमरा, मतलब एक क्लिक से कैमरा ओपन, एक क्लिक से कैमरा क्लोज, राइट। ये पॉपअप कैमरा बेस्ट फीचर मुझे लगा है। इसका बैटरी बैकअप है सेवन टू एट आवर्स का और ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, तो इस laptop को आप कंसीडर कर सकते हैं। इसका जो प्राइस है बेसिकली थर्टी टू थाउजेंड के आसपास है। ये प्राइस कम ज़्यादा होता रहता है और कार्ड के ऊपर ऑफर भी आते रहते हैं, तो आप ये चेकआउट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है इस laptop की, अगर आप इस पर्टिकुलर laptop को लेना चाहते हैं तो। हमारे लिस्ट में चौथे नंबर की पोजीशन पे HP का फिफ्टीन एस laptop, ये भी काफ़ी अच्छा laptop है। इसका स्पेसिफिकेशन मैं आपको बताना चाहूँगा। इसमें AMD का एथलॉन three zero five प्रोसेसर आपको मिलने वाला है, ए एम डी प्रोसेसर यहाँ पे मिल रहा है। साथ ही में यहाँ पे eight G B D D R four की रैम मिलती है और स्टोरेज जो है फाइव ट्वेल्व जी बी स्टोरेज यहाँ पे एस एस डी स्टोरेज आपको मिल रहा है। काफ़ी अच्छा स्टोरेज यहाँ पे आपको मिल रहा है और स्टोरेज एक्सपांडेबल भी है, इसमें आप टू टी बी तक एक्सपांड कर सकते हैं। इसमें विंडोज 11 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको प्री इंस्टॉल मिलेगा, साथ में एम एस ऑफिस भी इंस्टॉल मिलेगा पहले से और एच डी वेबकैम यहाँ पे एच डी वेबकैम और मल्टी गेस्चर टच मिलेगा टच पैड का। इस laptop में ए एम डी का रेडॉन ग्राफिक्स इनबिल्ड रहेगा, साथ ही में 15.6 इंच का एंटी ग्लेयर डिस्प्ले आपको इस laptop में देखने मिल रहा है दोस्तों। तो ये laptop भी आप कंसीडर कर सकते हैं। इसकी प्राइस लगभग 29,500 के आसपास अभी है करंटली। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, जरूर चेकआउट करना। अब बढ़ते हमारे तीसरे नंबर की पोजीशन के laptop की तरफ। हमारे लिस्ट में तीसरे नंबर की पोजीशन पे एसर का Aspire 3 laptop दोस्तों। इसमें राइजन 3 प्रोसेसर है जो कि एट जी बी रैम के साथ आता है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी स्टोरेज है, विंडोज 11 यहाँ पे इंस्टॉल रहेगा, एम एस ऑफिस भी प्री इंस्टॉल रहेगा और इसमें जो एट जी बी रैम इंस्टॉल है वो अपग्रेडेबल है, मतलब ट्वेल्व जी बी तक यहाँ पे आप अपग्रेड कर सकते हैं रैम को। साथ में जो S S D two fifty six G B का आपको मिल रहा है वो N V M E M dot two वाला एस एस डी आपको मिल रहा है जो कि लेटेस्ट एस एस डी का टाइप है दोस्तों। इसमें एसर आई केयर डिस्प्ले है, A M D Radeon graphics pre install है, गुड बैटरी लाइफ है और डुअल बैंड वाईफाई सपोर्ट भी ये करता है दोस्तों। तो इतने सारे फीचर्स के साथ एसर आपको ये laptop प्रोवाइड कर रहा है और इसकी जो प्राइस है लगभग 29,000 के आसपास है। तो अगर आप सोच रहे हो कि भाई ये laptop आपके लिए ठीक रहेगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, जरूर चेकआउट करना इसके और डिटेल स्पेसिफिकेशन और वहाँ से आप खरीद सकते हैं। तो अब हमारे लिस्ट में दूसरे नंबर की पोजीशन पे है, ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर वाला laptop है Lenovo V fifteen. जी हाँ, इसमें जो प्रोसेसर है वो राइजन 3 का लेटेस्ट जनरेशन 5300 वाला प्रोसेसर आपको मिलने वाला है। ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, 4 कोर एंड 8 थ्रेड्स के साथ ये प्रोसेसर आपको मिलता है। इसमें A M D Vega 6 graphic भी प्री इंस्टॉल रहता है और यहाँ पे 15.6 इंच की F H D anti glare display आपको मिलता है। साथ ही में इसमें जो रैम है वो एट जी बी रैम रहती है, प्री इंस्टॉल रैम एट जी बी है और आप इसे एक्सपांडेबल कर सकते हैं सिक्सटीन जी बी तक। और इसके अंदर जो एस एस डी स्टोरेज है वो five twelve G B N V M E M dot two यानी कि लेटेस्ट एस एस डी स्टोरेज भी आपको यहाँ पे मिल रहा है जो कि एक्सपांडेबल है अप टू टू टी बी तक। और विंडोज़ 11 ये प्री इंस्टॉल देता है। साथ ही में यहाँ पे एच डी वेबकैम भी आपको मिल रहा है और स्टेरियो स्पीकर भी इस laptop के अंदर मिलता है। तो ये जो laptop है बेसिकली एक प्रोसेसर के हिसाब से काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, रैम भी है, रैम को एक्सपांड भी कर सकते हैं आप, सारी चीज़ें यहाँ पे इस laptop में यहाँ पे लगभग अच्छी मिलती है। तो अगर आप एक अच्छा प्रोसेसर कंसिडर कर रहे हैं प्राइस पॉइंट थर्टी और थर्टी फाइव के बीच में, तो ये laptop आप कंसीडर कर सकते हैं जो कि लगभग 34,000 के आसपास मिलता है दोस्तों। लेकिन ऑफर में ये और भी प्राइस ड्रॉप हो सकती है, तो आप क्रिसमस या न्यू ईयर के ऑफर में चेकआउट जरूर करना। अब हमारे लिस्ट पे पहले नंबर की पोजीशन पे, अब ये पहले नंबर की पोजीशन पे क्यों है ये मैं बताऊंगा, आपको पता चल जाएगा। बेसिकली ये है एसर का Extensa 15 laptop. इसमें जो प्रोसेसर आपको मिलता है वो आई थ्री का इलेवन जनरेशन का प्रोसेसर मिल रहा है। साथ ही में इसमें रैम जो मिल रही है एट जी बी की और ये एक्सपांडेबल है ट्वेल्व जी बी तक, क्योंकि इसमें ऑन बोर्ड जो रैम रहती है वो फोर जी बी रहती है और सिस्टम रैम फोर जी बी रहती है। एक्सपांडेबल ट्वेल्व जी बी तक रैम आप कर सकते हैं। Slim and light weight laptop है ये दोस्तों। इसमें एक्सेलेंट बैटरी लाइफ आपको मिलती है। डुअल बैंड वाईफाई सपोर्ट भी ये करता है। साथ में जो स्टोरेज है फाइव ट्वेल्व जी बी का यहाँ पे आपको बिग स्टोरेज मिल जाता है। और यहाँ पे इंटेल का यूएचडी ग्राफिक इनबिल्ड भी रहता है इस laptop में। तो ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर रैम के साथ आपको ये laptop मिल रहा है। थर्टी फोर थर्टी फाइव के आसपास इसकी प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है। तो ये एक laptop आप चेकआउट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सभी laptop की मैंने वैसे लिंक दी दी है। आप जो laptop आपके बजट के हिसाब से या फिर आपको लगता है कि यार मुझे ये ब्रांड पसंद है, हर एक की अपने अपने ब्रांड वाइज पसंद होती है, तो आपको जो भी ब्रांड पसंद है, जैसे एचपी का है, एसर का है, या फिर आपको लगता है लिनोवो का, तो लिनोवो के ब्रांड की तरफ आप जा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारे laptop की लिंक मैंने दी है। ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताना, साथ में वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अंडर फोर्टी थाउजेंड laptop के साथ, मतलब अंडर फोर्टी थाउजेंड के बजट वाला laptop आपको मैं बताऊंगा कि भाई फोर्टी थाउजेंड के प्राइस रेंज में कौन सा laptop बेस्ट रहेगा आपके लिए। मैं कलेक्ट करके लाऊंगा लेटेस्ट laptop में से कौन सा अच्छा laptop है आपके लिए। ज़रूर वो वीडियो भी देखना दोस्तों। फिलहाल तो मिलता हूँ अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye.